पलवल पसु तसकरों ने गौरक्षक दल वे पुलिस से अपने आपको खिरता देख पसुओं से भरी हुई सेंट्रो कार से उतर कर पुलिस वे गौरक्षक दल पर फाइरिंग करना शुरू कर दिया खेतों के रास्ते भाग निकल गए पुलिस वे गौरक्षकों ने पीछा कर तीन आरोपियों को मौके से पकड़ लिया जबकी एक फरार हो गया इस दोरान गौरक्षक को भी चोटे आई हैं पुलिस ने पसु तसकरों के खिलाब हत्या के प्रयाज सहित वे भिन्न धाराओं मे केश दर्ज कर आगे की कारवाई सुरू कर दी है पलवल सदर थाना प्रभारी रादेश्याम ने बताए कि उनकी टीम रातरी गस्तपती उस दोरान लाइफ और नैसन संगटन जो गौरक्षक दल के लिए काम कर रहा है जिसके सदस्य सोनु ने सूचना दी कि एक सेंट्रों क पार में कुछ पसू तसकर प्रतिवंदित पस्वों को भर कर ला रहे हैं सूचना पर पुलिस ने नाकबंदी शुरू कर दी जैसे ही उक्तकार आती दिखाई दी तो पुलिस ने उसे रोखने का इसारा किया कार चालक कार को तेजी से दोडाता हुआ आगे ले गया और आग पुलिस कर्मी वे गौरक्षण दल के सदस्यों ने उनका पीछा किया तो उन्होंने फिर फायरिंग की लेकिन एक पसूख तसकर को पीछा कर पुलिस वे गौरक्षण दल के सदस्यों को चोटे भी आई हैं पकड़े गया आरोपी की पहचान टीकरी ब्रहमन गाउन वासी न नाउदीन ओर्फ हम्मन को ग्रफतार कर लिया है जबकि जड़ा नू के टपकन निवासी सौकीन अभी फरार है जबकि आरोपी की कार की तलाजी ली गई तो उसमें दोसांड बेरहमी से मूँ वैपैरों से बंदे हुए पड़े हुए थे सर तीन गोर तसकरों को पकड़ा है कहां से पकड़ा है और कितनी गए इनसे परामद किया अब सुछना मिली थी कि गाएंगे गाड़ी आ रही है और जो गोरक्षादल के से दस्वा द्वारा और पुलिस के द्वारा सयूखते नाकाबंदी करके एक सेंट्रो गाड़ी को राउन अप किया था जिसमें दो सांड गरेवे थे और जो की अपने गोरक्षादल के से दस्वादी थे उनकी थोड़ी दूर पर गाडी खड़ी थी उस गाडी में टकर मारके भागने लगे और जो गाडी टकर लगने दुजे से गाडी चलनी पाई और फूद करके भागने लगे उनमें से टोटल चार व्यक्ति थी जिनमें से नवाब सनोफ रमजान जो की टिकरीब रामन का है इसको मौके से गिर्फतार कर लिया था और बागने वालों में एक सज्जी उर्फ सज्जा है जो की गुरापसर का है दूसरा अलाउधिन उर्फ हमन जो की मोरु का नगला हसनप पास का है इनको सराय खटेला के पास से राउंड अप किया है और एक दूसरा अन्य औरोपी है सोकीन जो की गाड़ी का डरीवर था यह भागने में सफल हो गया था इसको भी जल्दी से जल्दी हम राउंड अप कर लेंगे और जिनके खिलाप धारा तिन्टोसाथ आई-पी एक सोबीस बी एनिमल क्रिवल्टी एक्ट एच हर्याना गोवस वर्दन एक्ट के तैते वैर्म सेक्ट के तैते मुदमांदर्ज करके करवाई की जा रही है जो कि इन्होंने मोके पर भागने के लिए अपने आपको बचाने के लिए दो फायर किये थे जिनमें से पोलिस पा इन से परामत किये हैं आप सुगह करीब पांस सड़े पांस पूजे के आसपास की बात है हमारी पुलीस गस्त के दोरान थी और इसी दोरान गोरक्षादल के टीम के दश्व के द्वारा सुचना मिली थी कि गाएं भी गाड़ी आ रही है और जो गोरक्षादल के द्श्व द्वारा और पुलीस के द्वारा सेयुक्त नाका बंदी करके एक सेंट्रो गाड़ी को राउंड अप किया था जिसमें दो सांड बरेवे थे और जो कि अपने गोरक्षादल के से दस्वे थे उनकी थोड़ी दूर पर गाड़ी खड़ी थी उस गाड़ी में टक्कर मारके भागने लगे और जो गाड़ी टक्र लगने विज़े से गाड़ी चलनी पाई और फूत करके वे भागने लगे जो उनमें से टोटल चार व्यक्ति थी जिनमें से नवाब सन्व फ्रमजान जो की टिकरी ब्रामन का है इसको मौके से गिर्फतार कर लिया था और भागने वा दूसरा अलाउगदीन उर्फ हमन जो की मोरू का नगला हसनपूर के पास का है इनको सराय खटेला के पास से राउंड अप किया है और एक दूसरा अन्य अउरोपीय सोकीन जो की गाड़ी का ड़वा था ये भागने में सफल हो गया था इसको भी जल्दी से जल्दी हमें रा आपने आपको बचाने के लिए दो फायर किये थे जिनमें से पुलिस पार्टी को पर दो फायर किये थे जिनमें से मोके से खोल भी प्रामत किया थे